Good morning kids, I hope you all are good बीटा, आज हम हिंदी में गिंती करेंगे गिंती एक से दस जैसे हम मैस में काउंटिंग करते हैं ना काउंटिंग इंवर्ड्स O, N, E, 1, T, W, O, 2, T, H, R, E, E, 3 इसी परहने से आज हम हिंदी में गिंती करेंगे और हिंदी किस में करेंगे? शब्दों में करेंगे एक, एक, दो और जब हम दो बोल रहे हैं तो दो में कौन से मातरा लग रही है बीटा? O की मातरा तीन, तीन, चार, चार तो चलिए अब हम आपना रिटिन वर्ग स्टार्ट करते हैं Let's start today's work First of all we will mention today's date in left-hand side and today's date is 13th of February 2021 Miss 1313.02.2021 and just opposite side we will mention लिखित कारे and second line we will mention today's heading and today's heading is गिंती एक से दस पीटा आज हम हिंदी में गिंती करेंगे एक से दस और हम गिंती किस में लिखेंगे? शब्दों में लिखेंगे जैसे हम English में वर्ट में लिखते है ना गिंती Spelling में O N E 1 T W O 2 ऐसे हम हिंदी में लिखेंगे एक एक दो नमबर वन अब देखिए वन यानि कि एक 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 टू और टू को हिंदी में क्या बोलते है? दो और दो में कौनसी मात्रा लगने है बिटा? ओ की मात्रा जैसे हम दो में ओ की मात्रा लगाएंगे इसे हम क्या बोलेंगे? दो. एक, एक, दो. एक, दो. अब यह देखिए, त्री, और त्री को हिंदी में क्या बोलेंगे? तीन. तीन, तीन. अब तो हमें कौनसे मात्रा आ रही है, बिटा? ए की मात्रा. इसे हम कैसे बोल रहे हैं? लंबा कीच के बोल रहे हैं तीन तीन फोर नंबा फोर और फोर को क्या बोलेंगे हिंदी में बताईए फोर को हिंदी में क्या बोलते हैं चार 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 और चार में कौनसी मात्रा लग रही है बिटा आ की मात्रा चार चार बिटा फाइव और 5 को क्या बोलेंगे? 5 पा और प में कुछ से मात्रा रहे? आ की मात्रा और प के उपर क्या लगेगी, बीटा? चंदर बिंदू लगेगी, इस तरह से 5, 5 यह देखिए 1, 2, 3 4, 4 5, 5 अब देखिए, 6 और 6 को हिंदी में क्या बोलती है? 6 6 नमबर 7 और 7 को हिंदी में क्या बोलेंगे? पता हैं आपको 7 को हिंदी में क्या बोलते हैं? Yes, 7 को हिंदी में बोलते हैं, 7 7, 7 अब स्वामी को से मात्रा लग रहे है बीटा? आ की मात्रा 7, 7 नमबर एट एट को बोलेंगे हम आठ और नमबर नाइन और नाइन को बोलेंगे नो हमने चुतर देख्के नाम लिकों में विटAmerica था ना इसने क्या होता है जीए नाब में कोजी मात्र आएगी ओ की मात्रा जैसी हमने ना में ओ की मात्रा लगाई 9 and last 1, 0, 10 और 10 को हिंदी में क्या बोलते है 10 10, 10 एक बर दुबारा से रिपीट करते है मेटा गिंती एक से 10 1, 1 2 3, 3 4, 4 5, 5 6 7, 7 8, 9 9 10 11 13 14 15 16 18 18 19 19 19 19 19 20 20 20 20 20 22 22 26 28 29 29 29 29 30 30 30 31 31 31 31 32 25 29 30 29 32 37 33 33 33 33 34 59 गुफा, गुफा नमब फो नमब फिफ्ट, जूता, जूता बेटर दियां से सुनिये जूता, जूता नमब फिफ्ट शुति लेक वर्ड नमब सिख शुति लेक वर्ड त्रिशा, त्रिशा और त्रिशा का अर्थ होता है प्यास, नमब सिख त्रिशा, त्रिशा नमबर 6 शुर्ति लेक वर्ड, here you will write नमबर 7 लेख, लेख पेटे ध्यान से सुनिए, मैं हम कैसे बोल रहे है लेख, लेख नमबर 7 पेटे नमबर 8 शुर्ति लेक वर्ड नईया, नईया अब इसमें क्या हो रहे है, नम में कौन सी मातरा लग रही है आई की मातरा, जिसे हम आई की मातरा भी बोलते है और साउंड कौन सी आ रही है, आई की आ रही है क्योंकि नई के बद क्या लग रहा है या आ रहा है, नईया नईया, नईया लास्ट वरफ दो शुतिले, here you will write बीटा, work बहुत neatly करना है, बहुत किया फुली करना है and speak and write, जो भी आप लिखने हैं उसे बोल बोल कर करेंगे और शुतिलेक वर्स पहले बहुत ध्यान से सुनने हैं और फिर करने हैं Kids, it's practice time, बीटा, first of all we will mention same date and return work in first line, leave one box and write heading in third line addition, A-D-D-I-T-I-O-N, addition, A should be capital again, leave one box from the margin line, leave two boxes and write T-U here U stands for unit or ones and T stands for tens 5-5-55 plus 4-2-42, better first we will solve unit side before solving the sum, you have to read the sum 5 plus 2, here 5 is upper digit and 2 is lower digit so 5 goes on head and 2 goes on finger 5 goes on head and 2 goes on finger 5 goes on head and 2 goes on finger hit 5, 5, what comes after 5? yes, what comes after 5? 6, 7, answer is 7, better here we will write 7 unit side solve, now come to tens side, before solving the sum, you have to read the sum 5 plus 4, here 5 is upper digit and 4 is lower digit so 5 goes on head and 4 goes on finger 5 goes on head, 4 goes on finger hit 5, 5, what comes after 5? 5, 6, 7, 8, 9, answer is 9, better here we will write 9 in the end we will read the whole sum 5, 5, 55, plus 4, 2, 42 and the answer is 9, 7, 97 and kids you have to do 2 more sum after that leave 2 boxes and from here again leave 2 boxes and write heading subtraction SUB sub as should be capital TRAC traction TIO and shun subtraction again leave 1 box and from here leave 2 boxes and write TU 9898 minus 8585 bit of fast we will solve unit side before solving the sum you have to read the sum 8 minus 5 here 5 is lower digit and it is upper digit so we will throw 5 and count till 8 throw 5, count till 8, make a fist 5, what comes after 5? yes, what comes after 5? 6, 7, 8 now count the fingers, how many fingers are there? 1, 2, 3, answer is 3 data here we will write 3 unit side solve now come to 10 side before solving the sum you have to read the sum 9 minus 8 here 8 is lower digit and 9 is upper digit so we will throw 8 and count till 9 throw 8, count till 9, make a fist 8, what comes after 8? yes, what comes after 8? what comes after 8? 9 now again count the finger 1 answer is 1 better here we will write 1 in the end we will read the whole sum 9, 8, 98 minus 8, 5, 85 and the answer is 1, 3, 13 and kids you have to do 2 more sum better work should be neat and clean and formation should be correct and do practice of addition and subtraction take care, bye bye bye